Welcome to tilak academy. Subscribe कीजिए हमारा चैनल और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए इस बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए और ऑल पे क्लिक कीजिए। Thank you.
Hello दोस्तों, आपका एक बार फिर स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल tilak academy में। लास्ट में हमने देखा था कुछ लास्ट वाला जो परसेंटेज का लेक्चर था उसमें हमने बात की थी आई और वी आई पे जो क्वेश्चन आते हैं कैसे आते हैं उनकी प्रैक्टिस की थी। ठीक है, उसके पहले हमने कॉन्सेप्ट भी जाना था। अब नेक्स्ट बारी है हमारे परसेंटेज में आगे बढ़ने की और अब आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो चुनाव पर आधारित प्रश्न आते हैं उनकी। ठीक है, तो देखते हैं क्या क्वेश्चन किस टाइप से आपको फ्रेम होगा। पहले मैं आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगा कि क्या कॉन्सेप्ट होता है, कैसे क्वेश्चन को बनाया जाता है। उसके बाद हम बहुत सारे क्वेश्चन लेंगे जो पिछली बार आए हैं और उनकी प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट पैकेज मिलेगा, पूरा सिलेबस आपको हम लोग करवाएंगे, बिल्कुल आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको करना यह है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। ठीक है, देखते हैं। तो अगर मैं नॉर्मली बात करूँ तो जब भी हम चुनाव की बात करते हैं, कोई इलेक्शन की बात करते हैं, तो इलेक्शन में हमेशा जो कुल वोट डलते हैं वो सौ प्रतिशत डलते हैं। टोटल जो वोट होते हैं हमेशा, जो टोटल वोटिंग होती है वो हंड्रेड परसेंट आपको मान के चलना है स्टार्टिंग में, जब तक आपको क्वेश्चन में वो नहीं बोले कि अवैध वेद अवैध वोट हो गए कुछ। ठीक है, तो टोटल वोट, पहले टोटल की बात कर लेते हैं ना, जब ज़बरदस्ती इधर उधर नहीं बात करते हैं, पहले सीधी बात करते हैं। तो टोटल वोट किसी भी चुनाव में हंड्रेड परसेंट होते हैं। ठीक है, अब मैं आपको क्वेश्चन का फॉर्मेट बताता हूँ और उसको फिर अप्लाई करके हम देखेंगे कैसे हम फॉर्मेट को अप्लाई करते हैं और कैसे क्वेश्चन को करते हैं। ठीक है, तो आपसे क्वेश्चन में ये बोलेगा कि एक चुनाव में जीतने वाले उम्मीदवार को, जीतने वाले उम्मीदवार को, एक चुनाव में जीतने वाले उम्मीदवार को लेट सपोज सिक्सटी परसेंट वोट मिले। कितने वोट मिले? सिक्सटी परसेंट। और फिर बोलेगा और वह, और वह आठ हज़ार मतों से जीत गया। आठ हज़ार वोट से क्या हो गया? जीत गया, मतों से जीत गया। ठीक है, तो एक चुनाव हुआ, उसमें जो जीतने वाला उम्मीदवार था उसको साठ प्रतिशत वोट मिले और साठ प्रतिशत वोट मिलने के बाद वो क्या हुआ, आठ हज़ार मतों से जीत गया। तो आपको ये बताना है चुनाव में कुल मतों की संख्या कितनी थी, कुल मत कितने थे। आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया मान लो। तो आप इस तरह के क्वेश्चन को कैसे लगाएंगे, क्या स्ट्रेटेजी होगी, वो हम पहले सीखते हैं। तो मैंने बोला कि अगर ये चुनाव हुआ है, ठीक है, तो इसमें सौ प्रतिशत वोट रहे होंगे। अब इसमें क्या हुआ होगा, अगर साठ परसेंट वोट इसको मिल गए, एक आदमी को साठ परसेंट वोट मिल गए पहले वाले को जो जीत रहा है, जीतने वाले को राइट लगा दिया मैंने, और इसको साठ परसेंट वोट मिले, तो सौ में से साठ तो इसको मिल गए, तो बचे कितने, चालीस। तो ऑब्वियस सी बात है जो चालीस परसेंट वोट होंगे वो दूसरे बंदे को मिले होंगे जो हारा होगा। ठीक है, आगे उसने क्वेश्चन में बोला है कि जो जीतने वाला उम्मीदवार था वो आठ हज़ार मतों से जीत गया, मतलब उसको आठ हज़ार, आठ हज़ार मतों से जीतने वाले, देखो आठ हज़ार मतों से जीतने का मतलब क्या होता है, आठ हज़ार वोट से जीतने का मतलब क्या होता है कि जो जीतने वाला उम्मीदवार है उसको हारने वाले उम्मीदवार से आठ हज़ार वोट ज़्यादा मिले, यही बात होती है ना। तो आप ये देखिए कि अगर परसेंटेज के अकॉर्डिंग देखें तो ये जीत रहा है और ये भाई हार रहा है, तो आप बताइए जीतने वाले को हारने वाले से कितना ज़्यादा मिला? तो मैं बोलूँगा भैया इसमें से इसको घटा दो, यानी कि बीस परसेंट मिलेगा, इसको बीस परसेंट ज़्यादा वोट मिले, है ना। और सामने वाला बोला है नहीं भैया बीस परसेंट नहीं, वो तो आठ हज़ार वोट से जीत रहा है, आठ हज़ार मतों से जीत रहा है। मतलब ये जो बीस प्रतिशत है इसकी वैल्यू आठ हज़ार दे के रखी है, इस बीस प्रतिशत की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, आठ हज़ार रुपये दे के रखी है। तो आपसे पूछा है कुल मतों की संख्या कितनी है, तो आपको क्या करना, सौ प्रतिशत की वैल्यू निकाल देना है। तो अगर बीस परसेंट की वैल्यू आठ हज़ार है तो मैं आपसे ये बोल सकता हूँ कि अगर बीस को सौ बनाना है तो कैसे बना सकते हो, बीस को सौ कैसे बना सकते हो, पाँच का गुणा करके बना सकते हो। तो अगर मैं यहाँ पाँच का गुणा कर दूँ तो क्या मैं पाँच का गुणा यहाँ नहीं कर सकता? तो आप बोलेंगे गुरुजी बिल्कुल कर दो। तो अगर यहाँ पाँच का गुणा करेंगे तो ये बन गया सौ प्रतिशत, और सौ प्रतिशत कितना बन गया, जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये चालीस बन गया, और हज़ार तो है ही, तो ये चालीस हज़ार हो गया। मतलब सौ प्रतिशत की वैल्यू कितनी आ गई, चालीस हज़ार। इसका मतलब ये है कि चुनाव में कुल कितने वोट डले थे, सौ प्रतिशत। इसका मतलब इसका आंसर क्या हो गया, चालीस हज़ार वोट टोटल थे। तो इसका जो आंसर आएगा क्वेश्चन का वो चालीस हज़ार आएगा। I hope आपको ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। क्लियर है, सोच पड़ी? ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट। अगर बहुत ध्यान से देखिएगा, मुझे क्या पता है, सब यहीं से बैठे बैठे खड़े खड़े निकाल दूंगा मैं। ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू मुझे पता है आठ हज़ार, कुछ भी नहीं करा मैंने नया, बस यही वाली वैल्यू उठा के यहाँ रख दी। बीस प्रतिशत की वैल्यू मुझे पता है आठ हज़ार है। अब मेरे से सामने वाला बोल रहा है भाई ये बता दे कि हारने वाले उम्मीदवार को कितना पर कितने वोट मिले, जो उम्मीदवार हारा उसको एक्चुअल में वोट कितने मिले। तो मुझे पता है हारने वाले को कितने मिले, चालीस परसेंट वोट मिले। इसका मतलब आप क्या करोगे, इस बीस परसेंट की वैल्यू आपको पता है, चालीस परसेंट की वैल्यू आप मुंह से निकाल सकते हो। कैसे, इसमें दो का गुणा करके और इसमें भी दो का गुणा कर देंगे तो यहाँ चालीस परसेंट हो जाएगा, और इधर दो का गुणा करेंगे तो ये चालीस परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सोलह हज़ार रुपये, सॉरी सोलह हज़ार वोट। क्लियर है? तो हारने वाले को कितने मिले, सोलह हज़ार। समझ आया? I hope आ गया होगा, नहीं आया तो वीडियो को पीछे करके देखना अच्छे से। फिर बोला भैया बता दो जीतने वाले को कितने मिले, तो मुझे पता है जीतने वाले टोटल बीस परसेंट की वैल्यू अपने को आठ हज़ार पता है, जीतने वाले उम्मीदवार को कितना वोट मिलेगा, साठ प्रतिशत। तो अगर बीस परसेंट की वैल्यू आठ हज़ार है तो साठ कैसे बना सकते हैं, बीस को तीन का गुणा करके। अगर मैं यहाँ तीन का गुणा करूँगा तो मेरे को यहाँ पे भी तीन का गुणा करना पड़ेगा, यानी कि आप बोल दोगे गुरुजी ये साठ परसेंट हो गया, और साठ परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, चौबीस हज़ार रुपये, चौबीस हज़ार वोट, बार बार रुपये बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। बात समझ में आ गई? I hope आपको ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। बस यही कॉन्सेप्ट है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। फिर सारे क्वेश्चन कचरा है। देखो अब कैसे हम क्वेश्चन को बता बनाते हैं जो कि पिछले साल पूछे गए हैं कहीं एग्जाम्स में। क्लियर? चलो देखते हैं। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन के क्या क्वेश्चन पहला पूछा गया था उसकी बात करते हैं, ठीक है। सो पहले क्वेश्चन की बात करते हैं कि क्या पहला क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, जीतने वाले उम्मीदवार को कुल मतों का पैंसठ प्रतिशत प्राप्त हुआ और वह नौ सौ मतों से जीत गया। जीतने वाले को कुल मत का पैंसठ प्रतिशत मिला और वो नौ सौ मतों से जीत गया। तो आपको बताना है कि मतदाता सूची में कितने उम्मीदवार थे। तो अपन को क्या करना है, सबसे पहले हम ये सपोज करेंगे टोटल उम्मीदवार जो है वो सौ प्रतिशत है, ठीक है। तो सौ में से क्या हुआ, जीतने वाले को यहाँ पे सौ टोटल हो गया, ठीक है, ये टोटल हो गया। अब सौ में से हुआ क्या, जीतने वाले को, थोड़ा सा अच्छे से लिखता हूँ ना प्यार से, ये हंड्रेड परसेंट टोटल थे, इसमें से जीतने वाले को पैंसठ परसेंट मिले, तो सिक्सटी फाइव परसेंट विनर को मिल गए जीतने वाले को। तो हारने वाला जो लूज़र था उसको कितना मिला होगा, सौ में से अगर पैंसठ को घटाऊंगा कितना बचेगा, पैंतीस, तो हारने वाले को कितना मिला, पैंतीस परसेंट, ठीक है। और सामने वाला क्या बोल के रखा है कि वो 900 मतों से जीत गया, तो 900 मतों से जीत गया तो अपने हिसाब से परसेंटेज के अकाउंटिंग देखेंगे तो जीतने वाले का कितना है, हारने वाले से कितना ज़्यादा है। तो आप देखोगे पैंसठ में से अगर पैंतीस को मैं घटाऊंगा तो आप पाएंगे कि तीस परसेंट बन रहा है भैया। अगर इसमें से इसको घटाऊंगा तो कितना बना, तीस परसेंट। मतलब जो जीतने वाला उम्मीदवार था उसको हारने वाले से तीस प्रतिशत वोट ज़्यादा मिले, और सामने वाले ने बोल के रखा है तीस प्रतिशत नहीं भाई, वो तो नौ सौ मतों से जीता है, मतलब ये तीस परसेंट की वैल्यू कितनी है, नौ सौ। आई बात समझ में? तो आपको निकालना है कुल वोट कितने थे, तो आपको सीधे हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है, सौ प्रतिशत की निकालनी। मुझे पता है तीस प्रतिशत की वैल्यू नौ सौ, अब कैलकुलेशन भी आपको मुझसे सीखनी है, ऐसा नहीं कि बस दिए जा रहे हैं बत्ती कुछ भी, ठीक है। तो कैलकुलेशन करने का तरीका देखना है। तो तीस परसेंट की वैल्यू नौ सौ है, तो आपको हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है, तो आप क्या करो, तीन से काट दो। तीन से जब काटोगे तो तीन एकम तीन, यानी कि दस आ गया यहाँ पे, है ना, और तीन से काटेंगे तो तीन तिया नौ। क्लियर है? मतलब दस परसेंट की जो वैल्यू है, जब आपने तीन से काटा, देखो मैं अच्छे से बताता हूँ, बहुत अच्छे से, थोड़ा सा नीचे लिख के बताता हूँ। तीस परसेंट की वैल्यू नौ सौ है, ठीक है। अगर तीस परसेंट की वैल्यू नौ सौ है तो मैं इसको तीन से काट रहा हूँ, तो यहाँ दस परसेंट आएगा, तीन एकम तीन, और यहाँ पे आएगा कितना, तीन सौ, क्योंकि तीन तिया नौ होता है, ठीक है। तो दस परसेंट की वैल्यू कितनी है, तीन सौ। तो अगर मुझे हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है, दस परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, तीन सौ। अगर हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है तो मैं एक जीरो यहाँ लगा दूंगा और एक जीरो यहाँ लगा दूंगा, मतलब सौ प्रतिशत की वैल्यू मेरे पास में कितनी आ जाएगी, तीन हज़ार, और यही मेरा उत्तर हो जाएगा, क्योंकि सौ प्रतिशत वोट डले थे और उसने बोला था कि मुझे ये बता दो भैया कि टोटल मतदाता कितने थे, तो वो सौ परसेंट थे, यानी कि तीन हज़ार। तो आंसर क्या आएगा इसका, तीन हज़ार, ठीक है। समझ में आया? नहीं आया तो पीछे करके देखो, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। किसी चुनाव में ए और बी दो प्रत्याशी थे, ए ने कुल मतों का पैंतालीस परसेंट प्राप्त किया, परंतु हज़ार मतों से चुनाव हार गया, ठीक है। ए को पैंतालीस परसेंट मिला लेकिन हज़ार वोट से चुनाव हार गया। कुल मत कुल मतदाताओं की संख्या बतानी है, ठीक है। तो वापस से यहीं से बना लेते हैं इस क्वेश्चन को हम ऐसे कैसे ही। तो हमने क्या देखा कि वो जो चुनाव हुआ था उसमें टोटल हंड्रेड परसेंट वोट डले। अब ए को पैंतालीस, क्या बोला है, ए ने कुल मतों का पैंतालीस परसेंट प्राप्त किया और वो हज़ार मतों से जीत गया। मतलब यहाँ पे ए और बी थे, तो ये बी रहा और ये ए रहा, ठीक है। ए ने पैंतालीस परसेंट मिला तो ए को पैंतालीस परसेंट मिला। अब मुझे ये बताओ कि अगर ए को पैंतालीस परसेंट मिला है सौ में से, तो बी को बी को कितना मिला होगा? सौ थे, सौ में से पैंतालीस तो ये ले गया, तो इसके पास में कितना बचा, बी के पास में पचपन, तो बी पचपन परसेंट ले गया, है ना। तो बी पचपन परसेंट ले गया और सामने वाला बोल रहा है कि जो बी है, जो ए है, वो हज़ार मतों से हार गया। अब सिंपल सी बात है, इसको पैंतालीस परसेंट मिले तो हारेगा ही सही, इसको पचपन मिला तो हज़ार वोट से हारा, मतलब क्या हुआ कि ए को बी से हज़ार वोट कम मिले। तो आप देखिए इन दोनों का अंतर कितना है, तो यहाँ पे आप डिफरेंस देखेंगे तो आएगा दस परसेंट।
मतलब अपने परसेंटेज के कैलकुलेशन के हिसाब से अगर देखें तो जो ये ए है वो दस प्रतिशत वोट से हारा है। वो क्या हो रहा है, दस प्रतिशत वोट से हार रहा है। और दस प्रतिशत वोट की वैल्यू उसने वो बोल रखी है कि हज़ार वोट से हार रहा है, तो दस परसेंट की वैल्यू कितनी है, एक हज़ार है। बोलो बात समझ में आई? आपसे पूछा है कुल वोट कितने, सौ प्रतिशत की वैल्यू निकालनी, एक जीरो यहाँ लगाओ, एक जीरो यहाँ लगाओ, कितनी आ जाएगी सौ परसेंट की वैल्यू, दस हज़ार। तो इसका उत्तर क्या हो गया, दो दस हज़ार। बस खत्म हो गया क्वेश्चन, कुछ भी नहीं करना है, बड़ा आसान है, मज़ा आ जाएगा बिल्कुल आपको, परसेंटेज ऐसा हो जाएगा, कोई लोड नहीं है। आपको जो तरीके सिखाए गए हैं वो गलत है, तरीके छोटे होना चाहिए और अच्छे होना चाहिए, ताकि एग्जाम में एग्जाम में इतना टाइम थोड़ी रहता है कि वहाँ बैठ के हम कैलकुलेट कर रहे हैं पूरा। क्लियर है? तो आपको यही चीज़ें को पकड़ना है और इसी चीज़ से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, अभी देखना आगे। देखिए एक बहुत अच्छा प्रश्न और देखते हैं, बहुत अच्छे से समझिएगा। एक चुनाव में तीन उम्मीदवार ने भाग लिया, जीतने वाले उम्मीदवार को पैंतालीस परसेंट वोट मिला। अच्छे से एक एक लाइन पढ़ के बनाते हैं। तो एक चुनाव में तीन उम्मीदवार ने भाग लिया, तो मुझे पता है टोटल वोट कितने ही उम्मीदवार भाग ले, टोटल वोट हंड्रेड परसेंट लेते हैं। तीन उम्मीदवार है, ये तीन मैंने एरो निकाल लिए, पहले वाले उम्मीदवार, ये दूसरा वाला उम्मीदवार और ये तीसरा वाला उम्मीदवार। लेट सपोज ये जीत रहा है तो ये विनर हो गया। फिर बोला जीतने वाले उम्मीदवार को पैंतालीस परसेंट वोट मिला तो इसको कितना मिलेगा, पैंतालीस परसेंट, तो यहाँ पे लिख दिया पैंतालीस परसेंट। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब आगे देखते हैं, आगे क्या बोल के रखा है, पैंतालीस परसेंट जीतने वाले को मिल गया। फिर आगे बोला तथा तीसरे स्थान पर रहने वाले उम्मीदवार को पच्चीस परसेंट मिला, मतलब ये थर्ड जो है, थर्ड, इसको पच्चीस परसेंट मिल रहा है, तो ये लो पच्चीस परसेंट इसको रख दिया। ठीक है, फिर बोला है कि जो दूसरे वाले, दूसरे स्थान पे जो था, मतलब यहाँ पे जो बंदा बैठा था, यहाँ पे दूसरे स्थान पे, दूसरे स्थान पे रहने वाला जो बंदा था वह उम्मीदवार चार हज़ार पाँच सौ वोट से मत हार गया। मतलब ये जो ये था ये इससे हारा होगा, तो ये कितने वोट से हारा है, चार हज़ार पाँच सौ वोट से हारा है। तो आपको कुल मतदाताओं की संख्या बतानी, मतलब हंड्रेड परसेंट की वैल्यू बतानी, ये कुल मतदाता थे। तो यहाँ देखेंगे पैंतालीस ये खा गया, पच्चीस ये ले गया, तो पैंतालीस और पच्चीस कितना हो गया, सत्तर हो गया, सत्तर तो निकल गया। तो ये भाई जो बचा हुआ है इसको कितना मिलेगा, तीस परसेंट। बहुत बढ़िया, तीस परसेंट मिल गया। और इसने बोल के रखा है कि तीस परसेंट मिलने के बावजूद जो पहला वाला उम्मीदवार था जीतने वाला, वो जीता है पैंतालीस सौ वोट से। अपने हिसाब से देखेंगे तो इसको इससे कितना ज़्यादा मिला है, तो आप बोलोगे भाई साहब पंद्रह परसेंट ज़्यादा मिला है, क्योंकि इसको पैंतालीस मिला, इसको तीस मिला है, पैंतालीस में से तीस गए तो पंद्रह परसेंट बचेगा, तो पंद्रह परसेंट ज़्यादा मिला है। और अगर पंद्रह परसेंट ज़्यादा मिला है तो आप ये बोल सकते हो इस पंद्रह परसेंट की वैल्यू ही जो है वो पैंतालीस सौ है, क्योंकि वो सामने वाले ने बोल के रखा क्वेश्चन में कि पैंतालीस सौ वोट ज़्यादा मिले, पैंतालीस सौ से जीता है। तो पंद्रह परसेंट की वैल्यू अगर पैंतालीस सौ है मेरे दोस्त, तो आप ये देख सकते हैं कि पंद्रह से इसको काटोगे, पंद्रह एकम पंद्रह और पंद्रह तिया पैंतालीस, यानी कि एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, एक परसेंट की वैल्यू तीन सौ आ गई। आपको निकालना है सौ परसेंट की वैल्यू, तो दो जीरो यहाँ लगाओ और ईमानदारी से दो जीरो यहाँ लगाओ और ये तीस हज़ार आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, बड़ी आसानी से कर लेंगे, कोई समस्या नहीं। सौ परसेंट की वैल्यू निकालनी थी, निकाल दी। आपसे बोले इसको कितने मिले तो पच्चीस परसेंट की वैल्यू यहाँ से निकाल देना। ठीक है, एक परसेंट की तो मिली है, पच्चीस का मल्टीप्लाई कर देना, पच्चीस। समझ रहे हो कि नहीं समझ में आ रहा है? ठीक है, अगर आपसे बोले कि इसको कितने मिले तो तीस परसेंट की वैल्यू निकाल देना, पैंतालीस की तो ऑलरेडी आप निकाल ही दोगे। ठीक है, समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आ जाएगा, बड़ा आसान है, कुछ भी नहीं करना, बस वैल्यू निकालनी, परसेंटेज का खेल है बस, कुछ भी नहीं है, है ना। अगला देखते हैं, अगला देखते हैं भाई। अगला क्या बोला है, एक त्रिपक्षीय चुनाव में, त्रिपक्षीय मतलब वापस से तीन लोग हैं, ठीक है, दो लोग का भी पूछ सकता है, तीन लोग का भी पूछ सकता है, घबराना नहीं है वहाँ पे, है ना, ऐसे ही कर देना बस, हो जाएगा सारा कुछ। तो क्या बोल के रखा है, एक त्रिपक्षीय चुनाव में ए को कुल मतों का दस परसेंट प्राप्त हुआ और वह तीसरे स्थान पर रहा। ठीक है भैया, त्रिपक्षीय चुनाव है तो चुनाव कोई सा भी पक्षीय हो, टोटल वोट हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। और अगर तीन बंदे हैं तो यहाँ तीन बनाने पड़ेंगे अपने को, एक ये गांधी जी का दूसरा और ये तीसरा। ठीक है, तो ये तीन बंदे हो गए। अब आपसे क्या बोला है, तीन बंदे होने के बाद में ए को दस परसेंट मत प्राप्त हुआ, तो तीसरा वाले को आप ए मान लो और बोल दो कि इसको दस परसेंट मिला। ठीक है भाई, लिख दिया दस परसेंट मिला। फिर आगे बोला है और वह तीसरे स्थान पर रहा, तो तीसरे स्थान पर बिठा दिया इसको। बी को अड़तालीस परसेंट मत मिला और वह बारह सौ मत से चुनाव जीत गया। बी जो है ये बी, इसको अड़तालीस परसेंट मिला है और ये बारह सौ वोट से चुनाव जीता है। ठीक है, कितने से? बारह सौ वोट से। यहाँ साइड में लिख लेता हूँ। ठीक है, तो आपको ये बताना है कि कुल कितने मतदाता थे, कुल कितने मतदाताओं ने मतदान किया चुनाव में। ठीक है, तो कुल कितने मतदाता थे, हंड्रेड परसेंट, मतलब इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो आप मुझे बताइए कि अगर ए को दस परसेंट मिला है और बी को अड़तालीस परसेंट मिला है तो टोटल कितना हो गया, अड़तालीस और दस बोलेंगे तो बोलेंगे अट्ठावन परसेंट हो गया। मतलब ये दोनों मिलकर अट्ठावन परसेंट ले गए। टोटल मेरे पास में सौ प्रतिशत वोट थे और इसमें से अट्ठावन परसेंट तो ये दोनों भाई खा गए, ये वाला और ये वाला। तो अगर अट्ठावन परसेंट वोट उसमें से निकाल दो तो दो परसेंट वो हो गया और चालीस हो, यानी कि बयालीस परसेंट वोट और बचे। ठीक है, ये जो बयालीस परसेंट वोट होंगे ये इस ईमानदार को मिले होंगे, तो ये बयालीस परसेंट इसको मिल गए। ठीक है, अगर ये बयालीस परसेंट इसको मिला है तो सामने वाले ने कंडीशन आपको साफ बोल के रखी कि जो बी वाला भाई साहब था वो बारह सौ वोट से जीता है। वो देखो बारह सौ वोट से जीता है। अब जीतेगा किससे, इससे तो जीतेगा नहीं, जो इसका कॉम्पिटिटर रहेगा उससे ही जीतेगा, तो इससे जीता है बारह सौ वोट से। आप ये देखो इससे परसेंटेज वाइज इसका कितना ज़्यादा है, तो ये बयालीस है या अड़तालीस है, मतलब छः परसेंट ज़्यादा है। मतलब सीधी सी बात है, यहाँ पे छः परसेंट जो है इसकी वैल्यू कितनी है, ये बारह सौ वोट के बराबर है, क्योंकि बारह सौ से जीता है ना मेरे दोस्त, तो छः परसेंट की वैल्यू बारह सौ है। तो आप बोलोगे भैया छः से काट दो तो छः कम छः, यानी कि एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो सौ, क्योंकि छः दूना बारह होता है।
बात समझ में आई? तो एक परसेंट की वैल्यू दो सौ है तो यहाँ दो जीरो लगा दो और दो जीरो यहाँ लगा दो, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, बीस हज़ार आ जाएगा। और बीस हज़ार जो आया वो सौ प्रतिशत की वैल्यू आई और ये सौ प्रतिशत ही टोटल वोट थे, मतलब आपका जो उत्तर होगा ना भाई साहब वो बीस हज़ार होगा। बात समझ में आई? अरे भाई आ जाएगी यार, इतना समझा रहे हैं अब तो आ जाना चाहिए, ठीक है। अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दो और शेयर ज़रूर कर देना, है ना। और भी कुछ क्वेश्चन आए हुए एक दो, वो भी देखते हैं और फिर ख़त्म करते हैं, है ना। चलो भैया, पटवारी की परीक्षा में आया हुआ प्रश्न क्या बोला है? बोला एक चुनाव में अमन को पैंसठ परसेंट वोट मिले और तीन हज़ार वोट से जीत गया, ठीक है, तीन हज़ार वोट के अंतर से जीत गया, ठीक है भाई, बात एक ही है। तो बताना है कुल कितने मत डले, तो वही भैया सौ परसेंट टोटल वोट मान लो, और अमन जो भैया था, अमन हिंदी में लिखते हैं इसको, ठीक है, इस अमन को कितना मिला है, पैंसठ प्रतिशत, तो सिक्सटी फाइव परसेंट अमन को मिला। तो सिक्सटी फाइव अगर इसको मिल गया सौ में से तो बचा कितना, पैंतीस, तो पैंतीस परसेंट इसको मिला। और वो बोल रहा है कि वो कितने वोट से जीता है, तो वो जो जीता है तीन हज़ार वोट से, मतलब ये पैंसठ परसेंट जो है वो पैंतीस से कितना ज़्यादा है, वो तीन हज़ार वोट के बराबर ज़्यादा है। तो अपन देखेंगे पैंतीस से कितना ज़्यादा है पैंसठ, तो आप ये देखेंगे कि यहाँ पे तीस परसेंट बन रहा है, ठीक है, मतलब इनका अंतर कितना है, जीत का अंतर तीस परसेंट है। और तीस परसेंट की वैल्यू कितनी दे के रखी है आपको, वो बोल के रखा है तीन हज़ार मत से जीता है, तीस परसेंट की वैल्यू तीन हज़ार है, ठीक है। इसके आगे कुछ बचा है क्या क्वेश्चन में? नहीं। सौ परसेंट की वैल्यू निकाल दो, कैसे निकालोगे, ऐसे, ये तीन एक और जीरो लगा दो, तीन से काटो, ये तीन से काटो तो एक जीरो यानी कि हज़ार आ गया। तो दस परसेंट की वैल्यू हज़ार है तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, यहाँ एक जीरो चिपकाओ और यहाँ पे भी चिपकाओ, कितना आ गया, दस हज़ार। तो यही आपका क्या है आंसर। समझ आ गया? ठीक है, बड़ा आसान है पहला वाला ऑप्शन। नेक्स्ट देखते हैं, अगला प्रश्न क्या बोला है, दो प्रत्याशी चुनाव में खड़े हुए, कितना ही घुमा दे तो हम सब कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं उसमें, ठीक है। दो प्रत्याशी द्वारा लड़े जा रहे चुनाव में पाँच परसेंट लोगों ने अपने मताधिकार का उपयोग ही नहीं किया। लो भैया अब देखो टोटल वोट कितने होते हैं, हंड्रेड परसेंट, बस चेन चलाते जाओ जैसा वो बोल रहा है। पाँच परसेंट ने वोटिंग ही यूज़ नहीं करी, तो पाँच परसेंट ने वोट यूज़ नहीं करे तो ये पाँच परसेंट तो गए, इसमें से पाँच परसेंट ने तो वोट का प्रयोग ही नहीं किया, मताधिकार दिया ही नहीं, उनने मताधिकार का यूज़ ही नहीं करा, है ना, घर बैठे वो आराम से भजिए का है। तो पाँच पाँच परसेंट चले गए तो बचे कितने, पंचानवे परसेंट, ठीक है। अब ये पंचानवे परसेंट बचे तो इनने वोटिंग करी है तो इनसे करवाएंगे। फिर क्या बोला है आगे, मताधिकार का प्रयोग नहीं किया। आगे वाली लाइन पढ़ते, जितने जीतने वाले प्रत्याशी ने इक्यावन परसेंट मत प्राप्त किए और उनपचास सौ मतों के अंतर से जीत हासिल की, ठीक है। जीतने वाले प्रत्याशी ने इक्यावन प्रतिशत वोट प्राप्त किए, टोटल से इक्यावन परसेंट, देखिएगा ध्यान से, तो इसमें से ध्यान से देखना, इक्यावन परसेंट जीतने वाले ने करे, तो ये विनर है, इस विनर को कितने मिले, इक्यावन परसेंट वोट मिले। तो मुझे बताओ पंचानवे परसेंट में से इक्यावन, अब यहाँ पे इक्यावन परसेंट कहाँ का, पूरे का टोटल जो वोटर लिस्ट में रहता है उसी का पूरा इक्यावन परसेंट। ऐसा नहीं कि पंचानवे का इक्यावन परसेंट है, पंचानवे का इक्यावन परसेंट निकालोगे गलत हो जाएगा, पूरी वोटिंग लिस्ट का परसेंट दिया होता है। तो इक्यावन परसेंट विनर को मिले तो लूज़र को कितने मिले होंगे, तो आप एक काम करना, इस पंचानवे में से इक्यावन को घटा देना धीरे से, तो नाइन्टी फाइव में से फिफ्टी वन गया तो कितना बचेगा, फोर, और ये कितना फोर, फोर्टी फोर, तो यहाँ पे कितना बचा, फोर्टी फोर परसेंट। इसका मतलब ये हुआ कि अगर जीतने वाले को इतना मिला तो जो हारा होगा उसको फोर्टी फोर मिला होगा। क्लियर है? तो आप ये देखना है कि जीतने वाला कितने वोट से जीता है, तो जीतने वाला क्वेश्चन में दे रखा है कि उनपचास सौ वोट से जीता है, उनपचास सौ वोट से ये जीता है। और यहाँ पे इसका अंतर कितना है, तो इसका जो अंतर है अगर आप मैं निकालूँ तो वो आएगा मेरे पास में कितना, चौवालीस को इसको हटाओ तो चौवालीस और छः पचास और एक इक्यावन यानी कि सात, सात परसेंट। देखो ये सात परसेंट आ रहा है ना, इक्यावन में से चौवालीस जाएगा तो कितना आएगा, सात परसेंट। मतलब सात परसेंट का अंतर बन रहा है और सामने वाला बोल रहा है उनपचास सौ। सात परसेंट की वैल्यू उनपचास सौ है तो सात एकम सात यानी कि एक परसेंट की वैल्यू जो होगी वो किसके बराबर होगी, सात ही सात उनपचास, सात सौ के बराबर, है ना। सात से काट दिया मैंने इसको, कुछ भी नहीं किया। तो एक परसेंट की वैल्यू अगर सात सौ है, आपसे पूछा है क्या, आपसे क्या पूछा है, जीतने वाले प्रत्याशी को कितने वोट मिले, ठीक है, जीतने वाले को कितने मिले, तो एक परसेंट की वैल्यू सात सौ है, जीतने वाले को कितने मिले थे, जीतने वाले को इक्यावन परसेंट मिले थे, मिले थे ना इक्यावन परसेंट। जो पूछा उसी का उत्तर देना, जबरदस्ती कुछ रायता बांट के नहीं आ जाना वहाँ पे, ठीक है। बोला क्या है, जीतने वाले को कितने वोट मिले, जीतने वाले को इक्यावन परसेंट वोट मिले, एक परसेंट की वैल्यू ज़्यादा कितनी है, सात सौ। तो आप बोलो इक्यावन परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, तो यहाँ इक्यावन का गुणा नहीं कर सकते क्या, तो मैं बोलूँगा हाँ कर सकते हैं। तो अगर यहाँ इक्यावन का गुणा कर रहा हूँ मैं तो इधर भी इक्यावन का करना पड़ेगा, तो जब मैं इक्यावन का यहाँ मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना आया, सात सौ इंटू इक्यावन आया ना, इधर कर लेता हूँ मैं, तो सात सौ इंटू इक्यावन अगर मैं मुझे करना है तो कितना बनेगा, सात एकम सात, सत्तर पंजे पैंतीस, यानी कि पैंतीस हज़ार सात सौ वोट आ जाएगा। तो आंसर क्या आएगा, पैंतीस हज़ार सात सौ वोट, ऑप्शन नंबर ए। बोलो आई बात समझ में कि नहीं? ठीक है, आ गई होगी यार, बड़ी आसान है, बड़ा आसान है। मैंने एक परसेंट की वैल्यू मुझे सात सौ मिल गई, इक्यावन की निकालनी है तो यहाँ पे इक्यावन का गुणा करा तो इक्यावन परसेंट बना, तो यहाँ पे भी इक्यावन का गुणा करना पड़ेगा क्योंकि इधर गुणा किया तो इधर भी करना पड़ेगा। तो सात सौ इंटू इक्यावन करेंगे कितना आ जाएगा, पैंतीस हज़ार सात सौ। ठीक है, तो कितना आएगा, पैंतीस हज़ार सात सौ। इससे तेज आपको कोई भी नहीं करवा सकता, ठीक है, और करवा सकता है तो ठीक है भैया कर लो। नेक्स्ट देखते हैं। चलिए तो आज के वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वही आपको शेयर करना है ज़्यादा से ज़्यादा। यार आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। देखिए हम बार-बार बोलते हैं कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप जितना शेयर करेंगे उतना हम, हमको अंदर से मोटिवेशन मिलेगा कि चलो हमको वीडियो बनाना। नहीं तो एक, एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में क्या होता है कि हम पूरा हम, हम ऐसा नहीं है यार कि तुमको दो क्वेश्चन करवा दिए, चार क्वेश्चन करवा दिए, हम पूरा आपको कंप्लीट सिलेबस करवाने की सोच रहे हैं। पूरे यूट्यूब पे कोई भी नहीं करवाएगा इस सीक्वेंस में, और जैस-, जैसा हम पढ़ा रहे हैं हमें ऐसा लगता है कि हम अपने आप, आप में आपको बेस्ट देने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो आपका सपोर्ट हम बिल्कुल एक्सपेक्ट करते हैं और हमें मिलना भी चाहिए, ठीक है। सो आई होप कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करेंगे, जिस भी प्लेटफॉर्म पे आप चाहें इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और बहुत अच्छी अच्छी कमेंट तो आप ज़रूर करते ही हैं। Thank you so much for that. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।